यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे उन में से एक छे साल का था और एक दस साल का दोनों बहुत अच्छे दोस्ते बिल्कुल छोले के जय और वीरू जैसे दोनों हमेशा साथ-साथ रहते साथ-साथ खेलते साथ-साथ खाते-पीते साथ-साथ नाते दोते नहीं दोते नहीं, ये थोड़ा जादा हो गया तो एक दिन वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते खेलते उन में से जो बड़ा बच्चा था दस साल वाला, वो एक मुए में गिर गया गिर गया और जोर जो उसे हेल्प के लिए, और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे, जिसके एक रसी बंदी हुई थी उसने एक सेकंड भी वेस नहीं किया उस बाल्टी को उठा करके प्लियों में फैट गया और अपने दोस्तों को बोला के पकड़ ले इस उसके दोस्त ने पकड़ा और वो अपनी पूरी ताहत लगा करके पांगलों की तरह उसको खीचने लगा खीचता रहा, खीचता रहा, खीचता रहा अपनी पूरी जान लगा दी उसने, चोटेशे बच्चे ने और दस साल के बच्चे ने उस बाल्टी को पकड़ा हुआ था खीष तरा खीष तरा और तब तक नहीं रुका जब तक उसने अपने दोस्तों बचा नहीं दो जब तक वो बार नहीं दो अब यहां तक तो ठीक था यहां तक तो एक आनी समझ आती है लेकिन हुआ क्या कि जैसे ही यह दो बच्चे जब दोनों एक हो गए जब भार आए और आकर करके गले मिल रहे रो रहे और खुश हो रहे एक तरफ उनको डर भी लग रहा था डर था कि अब गाउं जाएंगे तो बहुत बटाई होगी जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुए में गिर गए और यह सब चीज़े होई लेकिन मज़े की बात ऐसा कुछ भी नहीं हुआ वो जब गाउं गए और जा करके उन्होंने अपने घरवालों को बताया बाकी गाउं वालों को बताया तो किसी ने विश्वास नहीं किया पुरे गाउं वालों ने और वो अपनी जगे बिल्कुल ठीक थे क्योंकि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो एक बाल्टी पानी से भरी हुई वो उठा सके तो इतने बड़े बच्चे को इतनी उपर खीचना तो बहुत दूर की बात है लेकिन एक आदमी था उस गाउं में उसने विश्वास कर लिया उनको सब रहीम चाचा कहते थे उस गाउं के सबसे समझदार बुजर्गों में से एक और सबको लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते हैं अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई नो कोई बात होगी कोई नो कोई वजय होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे है और फिस सारे गाउं वाले इखटे होगर के उनके पास में गए और जा गर के बोले कि देखो जी हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा आप भी बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है तो उनको हसी आ गई वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बता हूँ बच्चा बता तो रहा है उसने कैसे किया बाल्टी को उठा गर के कुवे में फैका उसके दोस ने बाल्टी को पकड़ा उसने रसी को खीचा और अपने दोस को बचा लिया तो आपको पता तो है उसने कैसे किया बच्चा बता तो रहा है इसमें मैं क्या बता हूँ तो सारे गाउँवाले उनकी शकल देख रहा है फिर कुछ देर बाद वो बोले कि सवाल यह नहीं है कि वो छोटा सा बच्चा यह कैसे कर भाया सवाल यह है कि वो यह क्यूं कर भाया कि उसके अंदर इतनी ताकत कहां से आई और बोले इसका सिर्फ एक जवाब है सिर्फ एक कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया उस टाइम पे उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता कोई नहीं था कोई नहीं यहां तक की वो खुद भी नहीं वो खुद भी नहीं